हेलो दोस्तो अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और इस बेल के आइकोन पे क्लिक करके नोटिफिकेशन आउन कर ले ताकि हमारे द्वारा किये गए हर एक अपलोड का नोटिफिकेशन आपको वक्त पे मिल जाए और इस व ठालेता हूँ और इसे अच्छी तरह से सफल कर देता हूँ दोस्तो एक बार फिर से मैं इसे सफल कर देता हूँ और अब आप जिने यह ट्रिक दिखला रहे हैं उनको कहिए कि इन में से कोई भी काड निकाल ले तो चलिए मैं इस काड को निकाल लेता हूँ और आपको दिखला देता हूँ तो यह अच्छी तरह से देख लीजिए दोस्तों यह कौन सा काड है और मैं इसे यहां पर रख देता हूँ दोस्तों अब इन काड को मैं तीन भागों में डिवाइट कर देता हूँ और आप अपने दोस्ते के यह कि इस काड को उठा करके बीच वाले हिस्से में रख दे दोस्तों मैं इसके उपर इसको रख दिया और इसके उपर इसको रख दिया चलिए अब मैं आपक कि दोस्त ने कौन सा काड निकाला था मतलब मैंने जो अभी काड निकाला था तो वो कौन सा काड था तो दोस्तो आप इस तरह से काड निकल जाने के बाद अपने के लिए काड निकाला निकाल था तो दोस्तों वो वो काड इसमें से था यह वालए ठीक है न दोस्तों हमना तो चलिए मैं आपको बता देता हूं यह आशान सा सबसे पहले में कट को ठा लेता हूं तो इसके लिए करना कुछ नहीं आपकों सिंपल सा एक खेल है आपको लाख पती को देख लेना यह देखे नाइन हाँ नाइन ओफ हार्ट तो देखी दोस्तों इसको गुए और मैं इस तरह से इस तरह से सफल कर रहा हूं ताकि वह पत्ता नाइन जो है वो नीचे ही रहे और उसके बार मैंने बोला कि कोई भी एक कार्ट निकाल लीगे तो दोस्तों ये देखिए ये कार्ड यह से मैंने निकाला और इसको इस तरह से रखा अब इसे मैंने तीन भागों में बाट दिया और इसको मैंने इस कार्ड को यहां पे रखने को कहा और इसके उपर इसको रखा और इसके उपर इसको रखा और बस अब मैं आपको मता रहा हूं जो कार्ड आपने नीचे में देखा था उसके बाद वाला पत्ती वहीं पत्ती है जो आपके दोस्त ने निकाला तो दोस्तो ये नाइन मैंने लाश्ट पत्ती था और ये देखिए ये वाला काड था लेकिन मैं जान के जान बूझ कर मैं सारे पत्ती को इस तरह से चलता रहा और लाश्ट में मैंने वो काड आपको निकाल करके इस तरह से दिखला दिया दोस्तो आसा करता हूँ कि आपको हमारा ये ट्रिक्स पसंद आया होगा दोस्तों अगर आपको हमारा ये ट्रिक्स पसंद आता है तो प्रीज इस जादू के खेल इस टास्क के ट्रिक्स को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आज के वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए धन्यवाद